नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आप सभी का Rcn News Today channel पर हार्दिक स्वागत है। लगातार इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे ऑथेंटिक जानकारी देने का प्रयास किया जाता है। वही जानकारी दी जाती है जो पूर्ण सत्य होता है। भर्ती परीक्षाओं से संबंधित कोई भी खबर चाहिए, सही और सटीक चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। आपको बता दें, समीक्षाधिकारी सहायक समीक्षाधिकारी भर्ती परीक्षा एक ऐसी परीक्षा जिस पर अभी तक अध्यक्ष का कोई बयान नहीं आया है और Paper Leak की घटना हो गई है। अभ्यर्थी रोड पर उतर चुके हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इसका अंतिम नतीजा क्या होगा इस पर बात करेंगे। परीक्षा रद्द होगी या नहीं, पूरी कहानी विस्तार से बताएंगे। वीडियो को पूरा देखिएगा, दहाड़ूंगा ऐसे कि पसीने छूट जाएंगे। प्रतियोगी छात्रों का जो आक्रोश है उससे प्रदेश कांप चुका है। BPSC TRE 3.0 का क्या होगा, कितने आवेदन हुए हैं और इस परीक्षा में कहीं uttar pradesh वाला हाल ना हो, ऐसा क्यों कह रहा हूं, इस पर बात करूंगा। पुलिस भर्ती परीक्षा के भी प्रतियोगी छात्र अभ्यर्थी जो है रोड पर आ गए हैं, परीक्षा रद्द करने की मांग कर रहे हैं और बड़े पैमाने पर Paper Leak हुआ इसका आरोप लगा रहे हैं। corona vaccine लगवाए हैं तो वीडियो जरूर देखना चाहिए, क्योंकि 13 साइड इफेक्ट सामने निकल कर आए हैं। 8 देशों ने अध्ययन किया है और जो आप घटनाएं सुनते हैं उसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में दूंगा, तो corona vaccine वाले जरूर देखें। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर जो तस्वीर देख रहे हैं यह प्रयागराज की है। इसके संबंध में लगातार इस चैनल के माध्यम से आपको बताया जा रहा है। अभ्यर्थियों की हुकार से पूरा uttar pradesh कांप चुका है। अभ्यर्थी रोड पर आ चुके हैं, uttar pradesh लोक सेवा आयोग के गेट पर आ चुके हैं और uttar pradesh लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष से पूछ रहे हैं कि बताओ परीक्षा रद्द करोगे या नहीं। नहीं करोगे तो आंदोलन और तीव्र होता जाएगा, कर दोगे तो अभ्यर्थियों के भविष्य का सवाल है। तो क्या uttar pradesh लोक सेवा आयोग इस परीक्षा को रद्द करेगा? सबसे अहम सवाल। और मैं आपको बताना चाहता हूं, अभी तक लगता है uttar pradesh लोक सेवा आयोग को ऊपर से कोई आदेश नहीं आया है और जब तक आदेश नहीं आएगा तब तक परीक्षा रद्द करने के बारे में बोलेंगे नहीं। 15 दिन वेट कर लीजिए, 15 दिन, मात्र 15 दिन की मैं बात कर रहा हूं, काउंट कर लेना कल से 15 दिन। 15 दिन के अंदर uttar pradesh लोक सेवा आयोग को भर्ती परीक्षा रद्द करने के संबंध में नोटिस जारी करना पड़ेगा अगर इसी तरह से आंदोलन होता रहा। मात्र 15 दिन। मैं जो भी खबर देता हूं, जो खबर मुझे प्राप्त होती है, डंके की चोट पर सही और सटीक देता हूं, सभी को यह पता है। और दहाड़ कर बोलता हूं कि Paper Leak की घटना uttar pradesh में जो हुई है वह शर्मनाक है। इस तरह की घटना नहीं होनी चाहिए। जिस आयोग से लोग एसडीएम बनते हैं, बड़े बड़े पोस्ट का सपना देखते, दिन रात तैयारी करते, उस आयोग का Paper Leak हो जाए, इससे शर्म की बात और कुछ नहीं हो सकता। जो दोषी है उसे सजा मिलनी चाहिए और अभ्यर्थियों के भविष्य को देखते हुए इस परीक्षा को रद्द किया जाना चाहिए। फिर मैं दावे के साथ कहता हूं, किसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से यह जानकारी आपको नहीं दी गई होगी। अगर इसी तरह से होता रहा तो सरकार पर, अध्यक्ष पर बहुत प्रेशर पड़ रहा है। पंद्रह दिन, पंद्रह दिन के अंदर परीक्षा रद्द करने के संबंध में नोटिस आपको वेबसाइट पर देखने को मिलेगा। हकीकत मैं बता रहा हूं, जो सच्चाई है उसी को बता रहा हूं। इतना नोट कर लेना, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो दोस्त। सब्सक्राइब तब करना जब नोटिस आ जाएगा कि रद्द करने को लेकर, लेकिन आवाज दूर दूर तक पहुंचाने के लिए, इस वीडियो को पहुंचाने के लिए शेयर जरूर करना। गारंटेड बोल दिया हूं तो गारंटी है। और जो समाचार पत्र में बताया गया है कि एसटीएफ की जांच से तय होगी RO ARO परीक्षा का भविष्य, एसटीएफ क्या पता कैसी रिपोर्ट दे, अभ्यर्थियों को इस पर भी विश्वास नहीं है। और मैं आपको बता दूं, यूपीपीएससी को मिले साक्ष्यों के आधार पर आंतरिक जांच समिति भी आगे बढ़ेगी। तो चुनाव के पहले यह फैसला हो जाना चाहिए, चुनाव के बाद दोस्त गड़बड़ हो जाएगा। चुनाव के पहले, आदर्श आचार संहिता लगने के पहले यह फैसला होना चाहिए और परीक्षा को रद्द होना चाहिए, परीक्षा को रद्द कर देना चाहिए। और मैं आपको बता दूं, पंद्रह दिन, कल से पंद्रह दिन नोट कर लो, नोटिस आपके समक्ष होगी अगर इसी तरह से प्रदर्शन रहा। एक बड़ी अपडेट मैं आपको देना चाहता हूं corona vaccine को लेकर। जितने भी लोग corona vaccine लगवाए हुए हैं उन सभी के लिए झटका है। कोरोना रोधी टीके का लोगों पर बुरा असर हो रहा है और जो भविष्यवाणी पहले की जा रही थी वह भविष्यवाणी सही हो रही है। कोरोना रोधी टीके का लोगों पर बुरा असर पड़ रहा है। मांसपेशियों में सूजन, खून, हृदय से संबंधित बीमारियां हुई। आप अक्सर आजकल देख रहे होंगे, आप लोग अक्सर आजकल देख रहे होंगे कि हार्ट अटैक हो गया, हार्ट फेल हो गया, इनकी मृत्यु हो गई, इनकी मृत्यु हो गई। ज़्यादातर हार्ट अटैक वाला मामला आप देख रहे होंगे। और साफ साफ बताया गया यहाँ पर खून, हृदय से संबंधित बीमारियां हुई। सबसे कम प्रभावित देशों में भारत को माना गया है, परंतु जो देश इस पर शोध कर रहे हैं वह कौन कौन से हैं, पहले इसको देखिए। आठ देश हैं, अर्जेंटीना, अर्जेंट हाँ आठ देश हैं, माफी चाहता हूँ, आठ देश हैं। Argentina, Australia, Canada, Denmark, Finland, France, New Zealand और स्कॉटलैंड। बात समझ रहे हैं, आठ देश हैं, भारत उसमें शामिल मुझे नहीं लगता है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अनुसार भारत में अब तक कोरोना टीके की 220 करोड़ डोज दी जा चुकी है। कोविड टीकाकरण की शुरुआत के बाद से अब तक एक लाख साइड इफेक्ट के मामले सामने आए हैं। जब जांच करेंगे तो यहां पर सबसे ज्यादा आपको देखने को मिलेगा। लेकिन क्या उस तरह से शोध हो रहा है जिस तरह से विदेशों में हो रहा है, आठ देशों में हो रहा है? नहीं।
ऐसा नहीं लग रहा है। अगर हो रहा है तो सरकार को स्पष्ट करना चाहिए। अब इसमें क्या-क्या होता है, न्यूरो से संबंधित, यानी कि रीढ़ की हड्डी में जो है सूजन आ जाएगा, ब्रेन में खून के थक्के जमने लगेंगे, हार्ट ब्लॉकेज आने लगेगा, आपको वीकनेस फील होने लगेगी, पैरों में दर्द होने लगेगा, घुटनों की प्रॉब्लम हो जाएगी। मतलब जो तेरह साइड इफेक्ट हैं अभी तक जो पता चले हैं उस पर आगे देखिएगा ये सब बीमारियां भी आपको देखने को मिलेंगी। कैंसर जैसी बीमारी हो सकती है। तो अब यह अभी तक स्पष्ट नहीं है, यह हमारा विचार है, हमारी भविष्यवाणी है, लेकिन जो इसमें विचार व्यक्त किया गया है खून हृदय से संबंधित बीमारियों में, मांसपेशियों में, और यहाँ पर बताया गया है न्यूरो के प्रॉब्लम में, खून के थक्के जमने, मस्तिष्क में एक प्रकार का रक्त का थक्का जम जाता है, वायरल वेक्टर टीकों के बाद रीढ़ की हड्डी में सूजन के मामले भी सामने आए हैं। तो दोस्तों जो बता देता हूं सत्य वही होता है, थोड़ा आपको वेट करना पड़ता है। इसका भी विरोध कुछ चंट भक्तों ने किया था। अब मैं बात करूंगा राहुल गांधी के एक महत्वपूर्ण बयान को लेकर। क्या राहुल गांधी का यह बयान सही है? आपको बता दें, भारत जोड़ो न्याय यात्रा लेकर रायबरेली पहुंचे कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने मंगलवार को केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि देश में बेरोजगारी, महंगाई तथा भेदभाव, बात समझ रहे हैं, देश में महंगाई, बेरोजगारी तथा भेदभाव का बोलबाला है। युवा अगर आंख बंद कर लेगा तो भूखा सोना पड़ेगा। क्या यह बात सत्य है? आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा जो राहुल गांधी ने बोला है उसमें कितनी सत्यता है। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती की मांग को लेकर पहुंचे युवाओं की पीड़ा सुनने के बाद राहुल गांधी ने तेवर और तेज कर दिए, तल्ख कर दिए। राहुल ने कहा कि देश में बेरोजगारी, महंगाई और अन्याय चरम पर है। भाजपा सरकार युवाओं, किसानों और महिलाओं को इन वास्तविक मुद्दों से भटकाने की कोशिश कर रही है, लेकिन हमें भटकने की बजाय मुद्दों पर आधारित संघर्ष का अंजाम तक पहुंचाने के लिए सड़कों पर निकलना पड़ेगा। तो क्या यह भी बात सत्य है राहुल गांधी की? कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय दीजिएगा, क्योंकि आप जनता जनार्दन जो बोलेंगे सही बोलेंगे। पुलिस भर्ती में खेला हुआ है, Paper Leak का खेला हुआ है, और उस खेले के खिलाफ पुलिस भर्ती के अभ्यर्थी रोड पर आ गए हैं और विधायक जी पत्र लिख रहे हैं। विधायक जी का पत्र भी दिखाऊंगा, क्योंकि पुलिस भर्ती में बड़े पैमाने पर धांधली करने का प्रयास किया गया है। सिपाही भर्ती के अभ्यर्थियों ने मंगलवार को शांतिपुरम में जुलूस निकालकर परीक्षा रद्द कराने की मांग की, दोबारा परीक्षा करने की मांग की है। आपको बताना चाहता हूं, यूपी पुलिस भर्ती में साठ हजार सिपाही भर्ती परीक्षा का Paper Leak होने का आरोप लगाकर फाफामऊ में मंगलवार को छात्रों ने जुलूस निकालकर अपनी आवाज़ उठाई। छात्र दोबारा परीक्षा कराने की मांग करते हुए सड़क पर आ गए हैं। पोस्टर बैनर लेकर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। प्रदर्शन कर रहे छात्रों का समाजवादी पार्टी के नेता संदीप सिंह यादव सहित अन्य कार्यकर्ताओं ने समर्थन किया। तो विपक्ष का काम है दबी हुई आवाज़ को ऊपर उठाना। विपक्ष इसीलिए रहता है कि दबी हुई आवाज़ को ऊपर उठाना। जब कोई भी सरकार पूर्ण बहुमत से आ जाती है, बहुत ज़्यादा प्रचंड बहुमत से आ जाती है, तो कुछ लोग कहते हैं उनके अंदर अहंकार हो जाता है, तब विपक्ष की बात नहीं सुनी जाती है। तो क्या इसमें सत्यता है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। दोस्तों, जहां तक रही पुलिस भर्ती परीक्षा Paper Leak का मामला, इसके संबंध में कौन कौन बोल रहे हैं तो मैं आपको दिखाना चाहता हूं। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, राहुल राजपूत, राहुल लोधी विधायक, और यहाँ पर लिखा हुआ है माननीय मुख्यमंत्री महोदय जी, uttar pradesh सरकार लखनऊ, uttar pradesh पुलिस, पुलिस परीक्षा को पुनः कराए जाने के संबंध में इन्होंने लिखा है कि uttar pradesh पुलिस भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे उनके द्वारा मुझे बताया गया कि परीक्षा में धांधलीबाजी हुई है। चार पालियों के पेपर परीक्षा के समय से पूर्व टेलीग्राम के माध्यम से वायरल हो गए, जिसके साथ अभ्यर्थियों ने मेरे समक्ष प्रस्तुत किए हैं। इस धांधलीबाजी से समस्त अभ्यर्थियों के भविष्य के साथ खिलवाड़ हुआ है। अतः माननीय जी से अनुरोध है कि सर्वप्रथम परीक्षा में धांधली करने वाले असामाजिक तत्वों का पर्दाफाश कराकर उनके साथ दंडनीय कार्रवाई की जाए एवं पुनः निष्पक्ष परीक्षा कराने से संबंधित को आदेशित करने की कृपा करें। पक्ष में बोले हैं प्रसन्न, प्रसन्न कुमार के द्वारा भी ये विधायक हैं, इनके द्वारा भी लिखा गया इसी के संबंध में, अभ्यर्थियों के पक्ष के संबंध में। यहाँ पर देखिए प्रदीप कुमार चौधरी विधायक हैं, इनके द्वारा भी अभ्यर्थियों के पक्ष में लिखा गया है। बीस तारीख का लेटर है जो मैं दिखा रहा हूँ, सब उन्नीस बीस का ये लेटर है। तो दोस्तों, अभ्यर्थियों के भविष्य का सवाल है, अगर अभ्यर्थियों की बात नहीं सुनी गई तो बहुत दुख की बात है। परीक्षा रद्द नहीं हुआ तो उन अभ्यर्थियों के हक का हनन होगा जो दिन रात तैयारी कर रहे हैं, तो इनको परीक्षा रद्द करना पड़ेगा। अगर प्रयास होता रहा तो परीक्षा रद्द होगी, परंतु चुनाव के बाद मत जाने देना। चुनाव के पहले जो डिसीजन हो उसी को करवा लेना। चुनाव के बाद दोस्तों उम्मीद कम है कि पुलिस भर्ती परीक्षा रद्द होगी। एक और बड़ी अपडेट देना चाहता हूँ, BPSC TRE 3.0 को लेकर अब तक दो लाख पचहत्तर हज़ार से ज़्यादा आवेदन हो चुके हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूँ जो जानकारी करंट की प्राप्त हुई है कि BPSC TRE 3.0 को लेकर भी अभ्यर्थी अब डरने लगे हैं। कह रहे हैं uttar pradesh में बीजेपी ये हाल है, बिहार में भी बीजेपी आ गई है तो क्या हाल होगा। तो भैया क्या हाल होगा, अभी से उसके बारे में सोचकर आप तैयारी मत बंद करिए, उसके बारे में सोचकर अपने दिमाग को खफा मत करिए, आप तैयारी करिए, जो होगा वह देखा जाएगा। अगर BPSC TRE 3.0 में ऐसा हो गया तो आप मान कर चलिए कि तार वहीं से जुड़ा है जिस, जिसके बारे में आप लोग सोच रहे थे। लेकिन पहले से दिमाग खफा करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको तैयारी करने की ज़रूरत है। आगे कोई अपडेट मिलेगा तो ज़रूर दूंगा। वीडियो को शेयर करके लोगों तक बातें ज़रूर पहुंचाएं। पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से धन्यवाद।